सभी विद्यार्थियों को मेरे तरफ से ढेर सारा स्नेहाशीष। प्यारे बच्चों, आज इस वीडियो में हम लोग बिहारी लाल का जो नीति का दोहा है इसकी व्याख्या पढ़ेंगे। इसके पहले के वीडियो में हम लोग भक्ति के दोहों को पढ़ चुके हैं। तो आइए देखते हैं नीति का दोहा। दुसह दुराज प्रजानु को, क्यों न बढ़े दुख द्वंद्व। दुसह दुराज प्रजानु को, क्यों न बढ़े दुख द्वंद्व। अधिक अंधेरो जग करत, मिली मावस रविचंद बिहारी, रवि मावस रविचंद। इसका अर्थ देखिए, बिहारी लाल जी इसमें दोहरे शासन की जो बुराइयां हैं या उसमें जो समस्याएं आती हैं उसका वर्णन करते हुए कहते हैं कि दुसह दुराज प्रजान को, अगर प्रजा पर दोहरा राज, दुराज माने दोहरा राज किया जाता है तो क्यों न बढ़े दुख दंड। तो उस राज्य के लोगों का दुख और द्वंद्व का मतलब होता है पीड़ा, कष्ट। तो दुख और कष्ट क्यों नहीं बढ़ेगा। मतलब बिहारी लाल जी कहते हैं कि जिस राज्य में दुराज होता है, माने दो राजा होते हैं, दोहरे राजा होते हैं, तो वहाँ के लोगों के ऊपर बहुत अधिक परेशानी होती है और उसका दुख और उसकी परेशानी, उसकी पीड़ा क्यों नहीं बढ़ेगी। आगे कहते हैं उदाहरण के तौर पर, अधिक अंधेरो जग करत मिल मावस रवि चंदु। मतलब मावस का तात्पर्य होता है अमावस्या। अमावस्या के दिन रवि यानी सूर्य और चंद्रमा जब एक सीध में आते हैं तो ग्रहण लगता है, सूर्य ग्रहण लगता है और यह संसार में अंधेरा छा जाता है। उसी का वर्णन करते हुए कहते हैं कि जिस प्रकार से अमावस्या के दिन एक ही राशि पर सूर्य और चंद्रमा आते हैं तो संसार को और अधिक अंधेरा कर देते हैं, संसार में और अधिक अंधेरा छा जाता है। उसी प्रकार जब एक ही राज्य में दो राजा होते हैं, दोहरा शासन होता है, तो वहाँ के प्रजाओं का दुख और द्वंद्व बहुत अधिक बढ़ जाता है और वह असहनीय हो जाता है। इसका जो काव्यगत सौंदर्य है, तो पहले की भांति इसका काव्यगत सौंदर्य होगा, इसमें कुछ ज़्यादा परिवर्तन नहीं है। कहीं अलंकार अगर दिख रहा है तो आप उस अलंकार को लिख सकते हैं, इसको बताने की आवश्यकता नहीं है, बाकी शेष वही रहेगा। दसवां देखिए, बसे बुराई जासुतन ताही कौ ताही कौ सन्मान, बसे बुराई जासुतन ताही कौ सन्मान, भलो भलो कही छोड़िए खोटे ग्रह जप दान बिहारी, खोटे ग्रह जप दान। <clears throat> इसमें बिहारी जी बुरे लोगों का सम्मान बहुत अधिक किया जाता है, उनके डर के वजह से इस बात का वर्णन किए हैं कि वर्तमान काल में जिसके अंदर बुराई होती है उसी की पूजा होती है, उसी का सम्मान होता है। बिहारी जी कहते हैं बसे बुराई जा सुतन, माने जिसके शरीर में बुराई बसता है, जो बुरे लोग होते हैं इस कलयुग में, ताही को सम्मान, उसी को सम्मान दिया जाता है। उदाहरण देते हैं, भलो भलो कही छोड़िए खोटे ग्रह जप दान। कहते हैं भलो भलो यानी कि भले ग्रहों को छोड़ दिया जाता है, लेकिन जो खोटे ग्रह हैं, जो ओछे ग्रह हैं, उसको जप और दान करके उसको शमन करने का प्रयत्न किया जाता है। कहने का तात्पर्य है कि जिस प्रकार राहु, केतु, शनि जो ओछे ग्रह हैं, इनको दबाने के लिए अनेक प्रकार के अनुष्ठान किए जाते हैं, जबकि मंगल, शुक्र, बुध ये सीधे और सरल ग्रह हैं या किसी को नुकसान नहीं पहुंचाते हैं, तो इनकी पूजा अर्चना, इनका जपदान नहीं किया जाता है। तो उसी तरह से जिस व्यक्ति के अंदर बुराई बसी रहती है, जो बुरे लोग होते हैं, उसी का इस संसार में सम्मान होता है। जिस प्रकार से जो खोटे ग्रह हैं उनको समन करने के लिए या वह हमारे ऊपर कुपित न हो, पूजा अर्चना जप और दान किया जाता है, जबकि जो भले ग्रह हैं उनको भला भला कह करके छोड़ दिया जाता है, उनका पूजा अर्चना नहीं किया जाता है। आगे देखिए ग्यारहवा, नर की अरु नल नीर की गति एके करी जोड़, नर की अरु नल नीर की गति एके करि जोई। जे तो नीचो हुए चले ते तो ऊंचो होई बिहारी, ते तो ऊंचो होई। इसमें, इस दोहे में बिहारी जी व्यक्ति के स्वभाव के बारे में वर्णन करते हुए कहते हैं कि जो जितना ही विनम्र होता है उसका उतना ही संसार में सम्मान होता है, उसका पद उतना ही ऊंचा होता है। कहते हैं नर की अरु नल नीर की, नर माने मनुष्य, मनुष्य के और नल के जल की माने नल के पानी का गति एक एक कर जोई, उसकी गति उसकी दशा एक समान होती है। मतलब मनुष्य की और नल के पानी की दशा एक समान होती है। जेतो नीचे हुए चले, वह जितना ही नीचे होगा, माने मनुष्य और नल की दशा दोनों बात बता, वह जितना ही नीचे होगा तय तो ऊंचे होई, उतना ही ऊंचा स्थान प्राप्त करेगा या उतना ही ऊंचा उसका पहुंच होगा। कहने का तात्पर्य है कि नल जितना ही नीचे उसको उसका लट्ठा जमीन में डाला जाएगा वह उतना ही ऊपर उस पानी का प्रवाह होगा। उसी प्रकार मनुष्य के नीचा होने का तात्पर्य है विनम्र होना। उसी प्रकार मनुष्य जितना ही विनम्र होगा वह उसका स्थान और सम्मान उतना ही ऊंचा होगा। संसार उस व्यक्ति को उतना ही उच्च सम्मान प्रदान करेगी। ठीक है, तो इस तरह से इसका अर्थ आप लिख सकते हैं। बारहवां, बढ़त बढ़त संपत्ति सलिलु मन सरोजु बढ़ी जाई। बढ़त बढ़त संपत्ति सलिलु मन सरोज बढ़ी जाई। घटत घटत सुन फिर घटे बरु समूल कुम्हिलाई बिहारी बरु समूल कुम्हिलाई। इसमें बिहारी जी इस दोहे में बताए हैं कि जब धन बढ़ता है तो व्यक्ति का मन भी बढ़ जाता है, लेकिन जब धन घटता है तो मन नहीं घटता है, उस व्यक्ति का विनाश कर देता है। देखिए बिहारी जी कहते हैं बढ़त बढ़त संपत्ति सलिल, सलिल मन होता है जल और संपत्ति मन संपत्ति मन संपत्ति रूपी जल। जब संपत्ति रूपी जल बढ़ता चला जाता है तो मन सरोज, इस सब में रूपक अलंकार है, संपत्ति रूपी जल, मन रूपी सरोज, सरोज मन होता है कमल।
तो मन रूपी कमल भी बढ़ जाता है। ठीक है, बिहारी जी कहते हैं कि जब संपत्ति रूपी जल बढ़ता है उसके साथ मन रूपी सरोज भी बढ़ता चला जाता है। लेकिन घटत घटत सुन फिर घटे, लेकिन जब संपत्ति रूपी जल यानी संपत्ति जब कम होने लगता है तब वह जो मन रूपी सरोज है, मन जो बढ़ गया है, वह बढ़ा हुआ मन घटता नहीं है, जिसका परिणाम यह होता है बरु समूल कुमिलाई। तो वह वह बढ़ा हुआ जो सरोज है, मन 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 रूपी जो सरोज है, वह समूल मने मूल सहित क्या होता है, कुम्हलाकर नष्ट हो जाता है। अर्थात बढ़ा हुआ मन उस व्यक्ति को विनाश के गड्ढे में पहुंचा देता है, उसका हर प्रकार से विनाश कर देता है। इसको फिर से देख लीजिए कि बिहारी जी कहते हैं कि धन संपत्ति रूपी जल जब बढ़ता है तो मन रूपी कमल भी बढ़ जाता है, और जब धन संपत्ति रूपी जल घटने लगता है तो मन रूपी सरोज जो बढ़ गया है, वह मन रूपी कमल जो बढ़ गया वह कभी घटता नहीं है, बल्कि जल के सूख जाने के कारण वह समूल कुमलाकर नष्ट हो जाता है। इसका दूसरा भाव ये होगा कि अगर संपत्ति बढ़ जाए तो हमें अपने मन को नियंत्रित रखना चाहिए, मन को अपने बस में रखना चाहिए, क्योंकि कभी-कभी ऐसा होता है कि धन अस्थाई वस्तु नहीं है, कभी आता है कभी जाता है। इसलिए धन के कभी अगर चले जाने के बाद अगर मन पर नियंत्रण हम नहीं रखते, मन बहुत अधिक बढ़ जाता है तो हमें सर्वनाश कर देता है। ठीक है, आगे देखते हैं तेरहवां। जो चाहत चटक न घटे मैलो होई न मीत, जो चाहत चटक न घटे मैलो होई न मित, रज राज सुन छुआई तो नेह चीकनो चित्त बिहारी, नेह चीकनो चित्त। इसमें बिहारी जी कहते हैं कि प्रेम रूपी जो घड़ा होता है उस पर राजसी वैभव रूपी धूल को नहीं स्पर्श करने देना चाहिए, नहीं तो उस पर मैल बैठ जाता है। तो बिहारी जी कहते हैं जो चाहत चटक न घटे मैलो होत न मित, मित माने मित्रता, यानी मित्रता मैला न हो। अगर तुम चाहते हो इसका रंग हमेशा चटक रहे तो क्या करना चाहिए, रज राजस, रज मन होता है धूल और राजस मन होता है रजोगुण।
रजोगुण रूपी धूल न छुआयो, न स्पर्श करो। नेह चिकनो चित्त मने प्रेम रूपी चिकने हृदय पर, मने प्रेम से चिकने हृदय पर रजोगुण रूपी धूल को नहीं स्पर्श कराना चाहिए। इसका अर्थ देखिए कैसे लिखेंगे। कहते हैं कि हे मनुष्यों, अगर तुम चाहते हो कि मित्रता में कोई मैल न हो, मित्रता में कोई मनमुटाव न हो, इसका रंग हमेशा चटक चाहते हो या चाहते हो हमेशा मित्रता दिन दुना रात चौगुना बढ़ता रहे, तो इस चित्त पर यानी कि प्रेम से चिकने, प्रेम रूपी तेल से चिकने हृदय पर कभी भी रजोगुण रूपी धूल को मत स्पर्श कराओ, क्योंकि तेल पर जब धूल चिपकता है तो उसको गंदा कर देता है, मैला कर देता है। इसलिए उस पर रजोगुण रूपी धूल को मत स्पर्श कराओ, तभी यह मित्रता लंबे समय तक चल सकती है, चिरस्थायी रह सकती है, नहीं तो यह मैली हो जाएगी और यह समाप्त हो जाएगा। आगे, बसो बुराई जो तजै तो चितु खरो डरातु, बसो बुराई जो तजै तो चितु खरो डरातु, ज्यों निकलंकु मयंकु लखी, गने लोग उत्पातु बिहारी, गने लोग उत्पातु। इस दोहे में बिहारी जी यह बताते हैं कि अगर बुरा व्यक्ति अपनी बुराई को छोड़ देता है, फिर भी जो सच्चे लोग हैं भय बस उससे डरे हुए रहते हैं, उनको ये लगता है कि अभी इसके अंदर कोई खोट जरूर होगा। तो बिहारी जी कहते हैं, बुरो बुराई जो तजे, जो कोई बुरा व्यक्ति अपने अंदर की बुराई को त्याग देता है, तो चित्त खरो डरातु, तो भी खरे चित्त वाले माने पवित्र हृदय वाले उस व्यक्ति से हमेशा उसी प्रकार से भयभीत रहते हैं। डरात माने डरे रहते हैं, भयभीत रहते हैं। ज्यों निकलंक मयंक लखी, जिस प्रकार अगर मयंक मन होता है चंद्रमा, निकलंक माने निष्कलंकित होकर, माने चंद्रमा निष्कलंकित हो जाता है, मतलब चंद्रमा का प्रकाश जब बहुत अधिक चटक दिख, दिखने लगता है तो गने लोग उत्पात, तो लोग उत्पात की गणना माने कुछ दैविक आपदा की गणना करने लगते हैं, आशंकित हो जाते हैं। कहने का तात्पर्य है कि यह एक ऐसी मान्यता है, जब चंद्रमा का प्रकाश काफ़ी चटक हो जाता है तो लोग ये सोचते हैं कि चंद्रमा सामान्य प्रकाश से क्यों अधिक चटक है, लग रहा है कोई खगोलीय घटना घटने वाली है, कोई दैविक उत्पात होने वाला है। तो उसी का उदाहरण दे करके कहते हैं कि जो बुरा व्यक्ति अपने बुराई को छोड़ देता है, मतलब जैसे कि बुरा व्यक्ति अगर अच्छाई की तरफ आकर्षित होता है, यानी कि चटक होता है, चंद्रमा की तरह से अपना वो रंग अपना प्रकाश तेज करता है, तो भी जो है कि पवित्र हृदय वाले उससे भयभीत हो जाते हैं। ठीक है, यह उसका अर्थ हो जाएगा। आप इसको अच्छे ढंग से अपने भाषा शैली में बनाकर लिख सकते हैं। अगला पंद्रहवा जो है, स्वार्थ सुकृत न श्रम वृथा, देख विहंग विचारी। स्वार्थ सुकृत न श्रम वृथा, देख विहंग विचारी। बाज पराए पानी परी, तू पछिन न मारी बिहारी, तू पछिन न मारी। इस दोहे में बिहारी जी उस राजा का वर्णन करते हुए कहते हैं, जब राजा मिर्जा जयशाह औरंगजेब की ओर से हिंदुओं के विरुद्ध युद्ध करते थे तो उनको एक तरह से एक उनको उपालंब दे करके और एक उनको अन्योक्ति के रूप में आगाह करने का प्रयत्न करते हैं बिहारी जी। कहते हैं, पक्षी का उदाहरण देकर के, बाज पक्षी का उदाहरण देकर के उनको एक मतलब सावधान करने का प्रयास करते हैं। स्वार्थ सुकृत न श्रम वृथा, देख विहंग विचार। कहते हैं बाज पराए पानी परी, कहते हैं हे बाज, बाज मतलब मिर्जा राजा जय शाह को संबोधित है। हे बाज पराए पानी, पानी मन होता हाथ, पराए हाथ में जा करके तू पक्षिन न मार। पक्षिन के यहाँ इसमें यमक अलंकार होता है, पक्षिन माने पक्षी, अब पक्षी मतलब पक्ष मन अपने पक्ष, तो पक्षी और पक्ष दोनों का यहाँ अर्थ हो सकता है कि हे बाज तुम दूसरे के हाथ में पड़ करके अपने पक्ष के लोगों को न मारो या अपने पक्षियों को न मारो। देख विहंग विचार, विहंग मन होता है पक्षी, अपने पक्षियों को देख करके यह विचार करो कि अगर तुम उसे मारते हो तो तुम्हारा स्वार्थ, तुम्हारा यश, सुकृत मन यश और श्रम सब कुछ क्या हो जाएगा, बेकार हो जाएगा। तुम्हारा स्वार्थ, तुम्हारा यश और तुम्हारा परिश्रम सब कुछ व्यर्थ हो जाएगा। कहते हैं हे राजा जैसा तुम अगर अपने पक्ष के लोगों को मारते हो तो अपने पक्ष के लोगों को देख करके जरा विचार करो कि ऐसा करने के बाद तुम्हें क्या मिलने वाला है। तुम्हारा तुम्हारा जो जस है, जो तुम्हारा स्वीकृत है। स्वार्थ मन होता है जिसे भलाई करने वाला, जो तुम्हारा, जो भलाई का जो तुम्हारा गुण है और तुम्हारा यश का जो गुण है, यह सब क्या हो जाएगा? व्यर्थ हो जाएगा, बेकार हो जाएगा। तो इसका भी काव्यगत सौंदर्य उसी तरह से होगा जो इसके पहले है। जैसा कि कहीं-कहीं इसमें अलंकारों का मैं जिक्र कर दिया हूँ, उसको आप लिख सकते हैं, ठीक है। जैसे पक्षिन में मैं बताया कि इसमें श्लेष अलंकार है, एक होता है पक्षी और दूसरा होता है पक्ष, ठीक है। उसके बाद उसी तरह से और भी दोहों में कहीं अन्योक्ति और दृष्टांत अलंकार दिखाई दे रहा है, आप उसको लिख सकते हैं। कहीं अनुप्रास अलंकार दिखाई दे सकता है, उसको लिख सकते हैं। तो इस तरह से यह बिहारी का जो दोहा है, नीति का दोहा और भक्ति का दोहा, यह परिपूर्ण होता है। इसके बाद हम लोग अगले वीडियो में अगले पार्ट के साथ मिलते हैं। आप लोगों को बहुत बहुत धन्यवाद इतने समय तक वीडियो को देखे, चूँकि वीडियो थोड़ा लंबा हो गया है, लेकिन बड़े धैर्य के साथ आप इस वीडियो को देखें। हमें लग रहा है कि आप अपने जीवन में कुछ बहुत बड़ा परिवर्तन करना चाहते हैं, तभी इस वीडियो कितने समय तक देख रहे हैं। मेरा प्रयास है कि मैं बेहतर से बेहतर ढंग से आपको ए, मतलब ए, उसका व्याख्या समझाऊं। फिर भी अगर कोई दिक्कत अगर हो रहा हो तो आप कमेंट बॉक्स में कमेंट करके हमें कुछ सुझाव भी दे सकते हैं और अपने परेशानियों को बता सकते हैं, ताकि मैं और भी बेहतर ढंग से वीडियो को बना सकूं, ठीक है। अगर वीडियो अच्छा लग रहा हो इसको लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब न किए हो तो सब्सक्राइब कर लें, जिससे जो भी वीडियो मैं बनाऊंगा उसका नोटिफिकेशन आपको मिलता रहेगा। बहुत बहुत धन्यवाद।